Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बना रही हूँ पुलाव, veg Pulao, जो कि बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाते हैं क्योंकि हम बनाएँगे कुकर में। कुकर में मैंने सरसों का तेल ऐड कर दिया है। आप कोई भी तेल ऐड कर सकते हो, जो भी तेल आप खाते हो। सरसों का तेल में अगर आप बनाओगे तो सरसों के तेल को थोड़ा सा ज़्यादा सा गर्म होने देना, अच्छे से धुआँ निकलने देना, उसके बाद में बाकी चीज़ें इसमें ऐड करना। मैंने इसमें ऐड कर दिया है फूल गोभी, जिसको कट करके अच्छे से मैंने धो लिया था और थोड़े से बड़े बड़े पीसेस ही रखे हैं मैंने, और इसको फ्राई कर लेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते, जब तक इसे हमें फ्राई कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारे जो गोभी हैं अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। वेजिटेबल्स आप कोई भी यूज़ कर सकते हो, जो भी आपको पसंद हो वो आप डाल सकते हो, पर फ्राई करके डालना तो ज़्यादा टेस्ट अच्छा आएगा। अब यहाँ पे मैंने फ्राई करके निकाल लिया है फूल गोभी को। और मैं ले रही हूँ यहाँ पे सोयाबीन, जिसको कि 10 मिनट पहले मैंने गर्म पानी में भिगो के रखा था और सारा ही पानी निचोड़ लिया है। दो तीन बार धोने के बाद में पानी को निचोड़िएगा, मतलब गर्म पानी में अगर आपने भिगोया है तो उसको फिर दो तीन बार इसे दो तीन बार धो लीजिएगा। उसके बाद में सारा ही पानी निचोड़ के और इस तरीके से इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। इसको भी हमें गोल्डन फ्राई कर लेना है। तो आप देख सकते हो कि ये भी अच्छे से गोल्डन फ्राई हो चुके हैं। अब इसे भी हम निकाल लेंगे प्लेट में और कुकर में थोड़ा बहुत चिपका हुआ है तो उसे भी निकाल लेंगे, नहीं तो फिर वो जलने लग जाएँगे। सोयाबीन को हम फ्राई करते हैं ना तो थोड़ा बहुत तो लग ही जाता है तले से, तो बस हमने निकाल लिया है। और उसके बाद में थोड़ा सा तेल हम यहाँ पे और ऐड कर देंगे, लगभग एक चम्मच। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ तेज़ पत्ता। आप चाहो तो खड़े गरम मसाले भी ऐड कर सकते हो तेल में, पर क्योंकि मेरे बच्चे नहीं खाते हैं तो इसी वजह से मैं अवॉइड करती हूँ डालने से। मैं मसाला यूज़ करती हूँ फिर। और यहाँ पे मैंने डाल दिया है प्याज, जो कि मैंने थोड़े से बड़े बड़े टुकड़े में ही कट किए हैं, बारीक नहीं कट करना है आपको। और इसे डाल के अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है, गोल्डन ब्राउन इसे भी हमें कर लेना है। और उसके बाद में फिर हमने ले लिया यहाँ पे लहसुन और मिर्ची का पेस्ट है ये, मतलब दरदरा सही मैंने पीस लिया, आप देख सकते हो दरदरा सही है ये। तो लहसुन मैंने छः से सात कली लहसुन की ली थी और चार से पाँच हरी मिर्च मैंने ली थी। आप अपने तीखे के अकॉर्डिंग लीजिएगा, जितना भी आपको तीखा पसंद हो। वैसे लाल मिर्च पाउडर भी हम डालेंगे तो उसी हिसाब से हम हरी मिर्च भी यूज़ करेंगे। लहसुन मिर्ची के पेस्ट को भी हमें अच्छे से भून लेना है, पका लेना है, कच्चापन ख़त्म कर लेना है। उसके बाद में हम इसमें ऐड कर देंगे फ्रेश मटर। मटर को भी थोड़ी देर भून लीजिएगा। उसके बाद में इसमें हम ऐड करेंगे मसाले, जिसमें मैं ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, भाजी पाव मसाला, गरम मसाला। ये चार मसाले हम ऐड करेंगे। इसके अलावा आपको कोई भी मसाला ऐड नहीं करना है। बहुत ही टेस्टी बनेंगे इन चार मसालों से ही। आप बना के ज़रूर देखिएगा, आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और उसके बाद में इसे हम भून लेंगे मसालों को। आप चाहो तो टमाटर ऐड कर सकते हो, मुझे पसंद नहीं है इसलिए मैंने नहीं ऐड किया है। आपको अगर पसंद हो तो टमाटर ऐड कर सकते हो। यहाँ पे थोड़ी देर ढक्कन लगा के मैंने छोड़ दिया है ताकि मसाले भून जाएँ, पक जाएँ।
आप जो हमने फ्राई करके रखे थे सब्जियों को वो ऐड कर देंगे और इसे भी थोड़ी देर के लिए हम भून लेंगे मसालों के साथ में। दस मिनट पहले आप चावल भिगो के रख दीजिएगा, मतलब जब आप कटिंग चॉपिंग स्टार्ट करें, तैयारियाँ शुरू करें, उससे पहले आप चावल को धो के रख दें। तो दस मिनट तो लग ही जाता है कटिंग चॉपिंग करने में या तैयारियाँ करने में, तो इतनी देर में चावल आपका भीग जाएगा, अलग से टाइम देने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे आप देख सकते हो सब्जियाँ बहुत अच्छे से भून चुकी हैं, तो यहाँ पे हम चावल ऐड कर देंगे। मैं यहाँ पे चावल ले रही हूँ बासमती, आप कोई भी चावल ले सकते हो। और चावल डालने के बाद में भी हमें दो मिनट के लिए इसे अच्छे से भून लेना है, हल्के हाथों से चलाते हुए। बहुत तेज़ी तेज़ी से मत चलाइएगा ना, चावल टूट जाएंगे, क्योंकि भिगो के रखा हुआ चावल है ना तो टूट सकते हैं। तो बहुत हल्के हाथों से आप चलाएं और दो मिनट के लिए भून लें। और फिर इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। मतलब अगर एक कटोरी चावल आप ले रहे हो तो आपको डेढ़ कटोरी पानी डालना पड़ेगा। इस हिसाब से आप डालेंगे तो आपका जो पुलाव है बहुत ही अच्छा खिला खिला बनेगा। अब यहाँ पे हम पानी ऐड कर देंगे और उसके बाद में हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक हमने अभी तक ऐड नहीं किया है तो नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार। साथ में ऐड करेंगे एक चम्मच घी। अगर आपको पसंद हो तो घी ऐड कीजिएगा, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक सीटी लगा लेंगे। दूसरी सीटी आने से पहले आपको गैस की फ्लेम बंद कर देना है। एक सीटी प्रॉपर लगने दीजिएगा और दूसरी सीटी आने से पहले बंद कर दीजिएगा गैस। तो बहुत ही अच्छे खिले खिले आपके पुलाव बनेंगे। यहाँ पे मैंने नमक ऐड कर दिया है स्वाद अनुसार। अब यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगी एक चम्मच घी और उसके बाद में एक उबाल का वेट करेंगे हम। एक उबाल आने पे ढक्कन लगाएंगे और फिर सीटी लगाएंगे। ऐसा करने से आपके जो सब्जियाँ हैं पुलाव में ना, वो ऊपर ऊपर को नहीं रहते हैं, आपके पुलाव में अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। तो इसी वजह से एक उबाल लगा लीजिएगा, उसके बाद ढक्कन लगाइएगा, फिर सीटी लगाइएगा।
चिल्लाने लगा था पीछे चिल्ला रहा था ठीक है।
एक सीटी लग गया है कुकर को और उसके बाद में इसका प्रेशर ऑटोमेटिक रिलीज़ हो जाए, उसके बाद में ही आप ढक्कन हटाएं कुकर का और उसके बाद में सर्व कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे नमकीन दही के साथ में सर्व किया है। उम्मीद करती हूँ आप सबको रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। पहली बार मेरे चैनल पे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस तरीके से बना के आप ज़रूर देखिएगा, आप सबको बहुत अच्छा लगेगा।